हेलो दोस्तों, मैं हूं नीलेश, आप देख रहे हैं Neelesh Tech. दोस्तों यदि आपके मोबाइल पर वीडियो कॉल करने का ऑप्शन नहीं आ रहा है, जब से आपने truecaller ऐप को इंस्टॉल किए हैं तब से दोस्तों आपके पास वीडियो कॉल करने का ऑप्शन ही हट गया है। पहले आप आपके मोबाइल से आसानी से वीडियो कॉल कर ले रहे थे, लेकिन दोस्तों जब से आपने truecaller ऐप को इंस्टॉल किए हैं तब से दोस्तों आपके सामने वीडियो कॉल करने का ऑप्शन ही नहीं आता। जब आप किसी भी अपने फ्रेंड को कॉल करते हैं और आप सोच रहे हैं कि मोबाइल को क्या हो गया जो कि इसमें वीडियो कॉल करने का ऑप्शन ही हट गया। तो दोस्तों truecaller ऐप जब भी कोई इंस्टॉल करता है तो उसमें दोस्तों एक सेटिंग को ऑन करना पड़ता है, उसके बाद ही दोस्तों आप truecaller ऐप को आपके मोबाइल पर रख करके वीडियो कॉल कर सकते हैं। वरना दोस्तों यदि आप उस सेटिंग को ऑन नहीं करेंगे तो आपके मोबाइल पर truecaller ऐप तो रहेगा, लेकिन आप आपके मोबाइल से वीडियो कॉल नहीं कर सकते। हाँ, आप व्हाट्सएप से वीडियो कॉल कर सकते हैं, लेकिन फ़ोन से जो वीडियो कॉल होता है वो वीडियो कॉल आप नहीं कर सकते। इसलिए दोस्तों यदि उस वीडियो कॉल को भी आपको करना है तो इस वीडियो को आपको देखना होगा पूरा, क्योंकि दोस्तों मैं आपको इस वीडियो पर बताऊंगा कि आप कौन सी सेटिंग को ऑन करोगे truecaller पर, जिससे कि आप truecaller ऐप को भी रख सकते हैं और वीडियो कॉल को भी कर सकते हैं। उसके लिए दोस्तों कोई ज़्यादा लंबी प्रोसेसिंग नहीं है, एकदम छोटी सी प्रोसेसिंग है। उसके लिए आपको चलना होगा मोबाइल की स्क्रीन पर और मोबाइल पर मैं लेकर चलूंगा आपको और truecaller ऐप पर दिखाऊंगा कि कौन सी सेटिंग को आपको ऑन करना है। लेकिन दोस्तों यदि आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन को प्रेस कर लेना, क्योंकि आपको यहाँ पर इसी टाइप के कंटेंट मिलते हैं और मिलते रहेंगे। तो चलिए दोस्तों मैं आपको लेकर के चलता हूं मोबाइल की स्क्रीन पर, जो कि दोस्तों आप यहां पर देख सकते हैं कि यहां पर वीडियो कॉल करने का ऑप्शन नहीं शो कर रहा है। तो इसके लिए दोस्तों आपको आपके मोबाइल पर truecaller ऐप को इंस्टॉल कर लेना है और इसके बाद दोस्तों आपको यहां थ्री डॉट पर क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों आपको यहां पर सेटिंग पर चले जाना है और इसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, यहां पर दोस्तों आपको एक बार बैक कर लेना है। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ कॉलर आईडी पर क्लिक कर देना है और इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर टिक लगा देना है। और दोस्तों जब आप यहाँ पर टिक लगा दोगे इसके बाद दोस्तों आप आसानी से वीडियो कॉल कर सकते हैं, जो कि मैं आपको चलिए दिखा देता हूं आप वीडियो कॉल करके। तो दोस्तों आपको कॉल पर चले जाना है और इसके बाद दोस्तों मैं यहां आपको दिखा देता हूं कि यहां पर दोस्तों वीडियो कॉल करने का ऑप्शन आने लगा, जो कि आप यहां पर देख सकते हैं। कॉल उठने के बाद आसानी से वीडियो कॉल हो जाएगी। तो इस टाइप से आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो पर।